जीफांग आप डाउनलोड करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री अर्चो क्योंकि उसका प्यार सच्चा है उसने पूर्वी के लिए सिर्फ अपना घर नहीं छोड़ा है अपनी आईशोराम की जिन्दगी भी छोड़ा है किसलिए कर आईए से पूर्वी के लिए निए अर्चो मैं तुछ से कह रही थी कि अरे ये कहां गई अर्चना अंटी वो आप देखें अंटी मैं जानता हूं मैं जानता हूं कि आप मुझे यहां पर देखके काफी नाराज होंगी अर्चना आपको मेरे सामने देखके मुझे बहुत लखी फील हो रहा है आउंटी वो इसलिए कि कि मेरी मा जिन्दा नहीं है ना शाद भगवान ने आप आपको मेरे पास भेज़ है अच्छली आउंटी मुझे मुझे आपका आश्रवाच चाहिए था मैं इंट्रवी के लिए जा रहा हूँ आपने मुझे आश्रवाच नहीं दिया खिर कोई बात नहीं आपने अपने पैर चुने से रोका भी नहीं आश्रवाच नहीं आपके लिए मैं चलता वाँटी कितना सर्दर्दे सुंद्री सुंद्रे आना सर्दवाना कौन? तेजु बेटा तू आई बेटा सुबे जो मैं चेलाई न तुझे उसके लिए सौरिया राजी तू ना खामखा की टेंशन लेती है सार में तो दर्द हो नहीं तेरे सुबे सुबे इतना हंगामा तुझे पता है मैं अपनी मर्जी से मदद करने गई थी और आजी वहाँ थोड़के गई तो एक बात बता कैनेडा में तो हमेशे कहती थी थी ना कि बाबा और उस औरत के बीच में कुछ प्रॉबलम में मुझे पूछना है कि क्या प्रॉबलम में तुने वह प्रॉबलम्स कभी डिसकस तो की नी कभी बताया भी नी और एक्जाक्ली जब बाबा ऐठारा साल पहले इंडिया से कैनेडा गए थे तो हुआ क्या था तो मुझे जानना है बताना क्या हुआ था क्या है विटा दुनिया में इतने सारे पति-पत्नी है ना हरे के घर में चगड़े होते हैं तुने देखा होगा वैसे ही तेरे आई बाबा के साथ एक दुसरे से क्या बैस हो गई कुछ मुझे पता नहीं मेरा माना ओ तेरे आई पे गुस्सा हो गया उसने सब को साथ लेके क्यानडा जाने का फैसला किया तुम इतनी इतनी सी बच्चिया थी दो-दो, सब को उठा के हम क्यानडा चले गए देख क्यानडा एक दाबा तेरी आई ने तेरे बाबा को डाइवर्ज की नोटिस भेजी अभी क्यू भेजी कैसे भेजी मुझे जरा भी इंट्रेस नहीं था मैंने उसमें दिल्चस भी नहीं ली लेकिन मैं बताती हूँ बेटा यह तेरी उम्र नहीं है जो हुआ सो हुआ तु भी टेंशन मत ले और ज्यादा पूछ मत तुझे भी तकलिफ होगी बेटा अजी एक और क्वेस्चन पूछू पूछ पूछ तु चैनदा में मिशा बंदु आते को फोन किया करती थी मेरी बच्ची है मुझे याद आते थे उसकी हमारी आई ने थामें कभी फोन नहीं किया क्यों क्यों उसे हमारी याद नहीं कभी यही तो समझने की बात है बेटा अठारा सालों से तुम लोग हमारे साथ रह रहे लेके गए तभी इतनी इतनी सी बच्चिया थी यह अगर तुम्हारी आई होती उसको तुम्हारे लिए प्यार होता अठारा सालों में एक पल भी उसे तुम्हारी याद आती वो तुम्हें पोन करती जब तुम जैसी बच्चियों को अपनी आई के जरुरत थी, तब यह इधर बैठी थी, और तुम वहाँ पल रही थी, आजी के साथ. अब यह मत सोच जो तेरे लिए किया वो कितनी अच्छी है, यह सब अपने स्वार्थ के लिए करती है, तेजु तु और ओवी से जो दिखावा करती है न, प्यार का, जूटा, जूटा, तु समझ नहीं सकती, बेटा, छोटी है न, तु, थोड़े दिन जाने दे, पूरा समझ जाएगे अब आना हमें आपकी काबिलियत पर पूरा भरोसा है, आपको नौकरी मिलनी है और यह हमने तै कर रखा है, मैं बस अभी अपने यहां के दो लोगों को निकाल कर, आपके लिए विकेंसी, सर, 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 आप किसी को निकालिये मत प्लीज, in fact, thank you, thank you for the favor, sir, मैं, job छीन करिये, job नहीं चा थेली करते में आपके, मैं आपके को नहीं चाहिसे में ही हमनी है, मिस्च्र अरजून, यह, जैए यही आपको सर ने अंदर बुला है अलो सर, हाई अरे अर्जुन कि लोसकर जी आप आप जानते हैं मुझे? अर्जुन जी आपको डीके सर को कौन नहीं जानते? अवेसे भी हमने साथ मैं बिजनिस के है सर आपकी कंपेरिजिन में मैं बहुत ही छोटा सा बिजनिसमैन हूँ इसलिए शायद आपको याद नहीं है ने ने ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है खेर पताएए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ वैल लो यह यह आपकी कंपनी में जॉब चाहिए थी सर क्या आप जॉब करना चाहते हैं जी वो भी हमारी कंपनी में जी क्यूं मजाग कर रहे हैं सर इनी प्रोब्लम नो देखे अक्चुली आपको जॉब के लिए तो इंकार करने का सवाल ही नहीं होता लेकिन मैसे फिलाल हमारी कंपनी में कोई वेकेंसी नहीं है तो इस नो बिग प्रोब्लम आपर आप अर्जुन किर्लोस कर है तो हम आपको एकोमेडेट कर लेंगे तोन परें जी नहीं Mr. Sandeep, thank you thank you for the favor but just because मैं अर्जुन किर्लोस कर हूँ आपको मुझे एकोमेडेट करने की कोई जरो रहते thank you for the offer thank you congratulations Mr. Arjun आपको हम जॉब टेफिनिटली देखे thank you, thank you very much c5 app टाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिलकुल फ्री